हेलो स्टूडेंट्स, हम operating system के अंदर deadlock का चैप्टर डिस्कस कर रहे थे, जिसमें आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है deadlock avoidance. Deadlock avoidance is a technique used to avoid deadlock. ये बेसिकली हमारे पास एक टेक्निक है जिसे नाम से ही पता चल रहा है, जिसे हम सिस्टम में आने वाले deadlock से अवॉइड कर सकते हैं। So technique to ensure that the system never enters a deadlock state by carefully allocating resources. कि एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम अपने रिसोर्सेज की एलोकेशन इस तरह से करते हैं कि हम कभी भी deadlock की स्टेट में एंटर नहीं होते। तो यहाँ पे हमारे पास सारा का सारा हमारा फोकस जो होता है वो एलोकेशन पे होता है कि हमने अपने रिसोर्सेज को एलोकेट किस तरह से किया हुआ है। इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। लेट्स सपोज आपके पास दो प्रोसेसेस हैं, प्रोसेस वन और प्रोसेस टू, और आपके पास एक रिसोर्स है ए जिसके चार यूनिट्स आपके पास मौजूद हैं। अब सपोज ये प्रोसेस वन है इसको दो यूनिट्स रिक्वायर्ड हैं और ये प्रोसेस टू है इसको थ्री यूनिट्स रिक्वायर्ड हैं। तो यहाँ पर हमने अपने रिसोर्सेज की एलोकेशन इस तरह से करनी है कि हमारे पास deadlock की जो सिचुएशन है वो ऑकर ना हो, यानी कि हम यहाँ पे deadlock avoidance करना चाहते हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखें, अगर मैं अपने इस रिसोर्स के दो यूनिट्स इस प्रोसेस वन को असाइन कर दूँ और सपोज मैं इस प्रोसेस टू को इग्नोर कर देता हूँ, तो क्या हमारे पास यहाँ पे deadlock होगा? नहीं, ये हमारा सिस्टम सक्सेसफुली रन करेगा, यानी हमारे पास deadlock ऑकर नहीं हो सकता। तो ऐसी स्टेट को हम बेसिकली कहते हैं सेफ स्टेट, कि हम सेफ स्टेट के अंदर हैं, कोई deadlock पॉसिबल नहीं है। दूसरी तरफ अगर मैं अपने इस प्रोसेस टू को तीन रिसोर्सेज असाइन कर दूं और इस प्रोसेस वन को इग्नोर कर दूं तो ये भी हमारे पास पॉसिबल है। तो अब भी हम क्या है, सेफ स्टेट के अंदर है। तो इस मेथड के अंदर हमने हमेशा इस बात पर फोकस करना होता है कि हम हमेशा सेफ स्टेट के अंदर रहें। लेकिन अगर मैं दो रिसोर्सेज प्रोसेस वन को और दो रिसोर्सेज प्रोसेस टू को असाइन कर दूँ तो क्या अब मेरा सिस्टम सक्सेसफुली रन करेगा बगैर deadlock के? ये नहीं। इस सिचुएशन में हम अनसेफ स्टेट के अंदर होंगे, क्योंकि ये जो प्रोसेस टू है इसे तीन यूनिट्स चाहिए थे और ये इस प्रोसेस वन के दो यूनिट्स में से एक यूनिट अक्वायर करना चाहेगा, जिससे हमारा deadlock ऑकर हो जाएगा। तो deadlock avoidance के अंदर हमने इस बात पर फोकस करना है कि हम हमेशा सेफ स्टेट के अंदर रहें, अनसेफ स्टेट के अंदर ना जाएं। और इसके लिए हमारे पास जो मेथड इस्तेमाल होता है वो है रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ एल्गोरिथम। इस एल्गोरिथम के तहत हम deadlock को अवॉइड कर सकते हैं। रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ, जिसे हम रैग कहते हैं, algorithm is used to avoid deadlock. ये deadlock को अवॉइड करने के लिए इस्तेमाल होता है।
This algorithm use the resource allocation graph by introducing a new edge called claim edge. कि इस ग्राफ के अंदर हम एक नया एज इंट्रोड्यूस कराते हैं जिसे हम क्लेम एज कहते हैं। एग्जाम्पल से समझें, लेट्स सपोज आपके पास ये दो प्रोसेसेस हैं और दो रिसोर्सेज हैं, रिसोर्स वन और रिसोर्स टू। रिसोर्स वन हमने एलोकेट किया हुआ है प्रोसेस वन को और प्रोसेस टू इस रिसोर्स वन को अक्वायर करना चाहता है। दूसरी तरफ प्रोसेस वन और प्रोसेस टू दोनों रिसोर्स टू को भी एक्वायर करना चाहते हैं। ये हमारे पास एक रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ बन चुका है जिसमें ये जो डॉटेड एरो है ये क्लेम एज को रिप्रेजेंट करता है। Claim edge is denoted by the dash line. Claim edge को हम डैश लाइन से डिनोट करते हैं। तो ये जो ग्राफ है अगर हम इसको एनालाइज करें तो ये अनसेफ स्टेट के अंदर है। किस तरह? लेट्स सपोज मैं ये जो रिसोर्स टू है ये इस प्रोसेस टू को असाइन कर देता हूँ तो हमारा ग्राफ कुछ इस तरह से बन जाएगा कि रिसोर्स वन जो है वो प्रोसेस वन को असाइन है और रिसोर्स टू जो है वो प्रोसेस टू को असाइन है। और प्रोसेस टू रिसोर्स वन को अक्वायर करना चाहता है और प्रोसेस वन रिसोर्स टू को अक्वायर करना चाहता है। तो हमारे पास इस ग्राफ के अंदर एक साइकिल बन रहा है। तो अगर आपने deadlock का फर्स्ट लेक्चर देखा है तो उसमें मैंने बताया था कि अगर आपके ग्राफ के अंदर साइकिल बन रहा है तो इट मीन्स आपके सिस्टम के अंदर deadlock ऑकर हो चुका है। तो यहाँ पर साइकिल हमें deadlock को इंडिकेट कर रहा है। यह हमें रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ की मदद से पहले पता चल चुका था कि हम अनसेफ स्टेट के अंदर हैं, तो हम अपने रिसोर्सेज को कुछ इस तरह से एलोकेट कर सकते थे कि हमारा ये deadlock ऑकर ना होता। अगर मैं इस रिसोर्स टू को प्रोसेस टू को देने की बजाय प्रोसेस वन को दे देता तो हमारा deadlock पॉसिबल नहीं था, हम सेफ स्टेट के अंदर चले जाते। तो इस तरह से हम रैक का इस्तेमाल करके deadlock को अवॉइड कर सकते हैं। इसके अलावा और भी मेथड हैं जो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर मैं आपको एक और मिसअंडरस्टैंडिंग के बारे में बताता जाऊँ कि अगर आपके पास चार यूनिट्स हैं एक रिसोर्स के और आपका जो प्रोसेस है उसको छः यूनिट्स रिक्वायर्ड हैं, तो क्या हम इसको deadlock कहेंगे? जी नहीं, ऐसी सिचुएशन को हम deadlock नहीं कहते, इसको हम कहते हैं इनफिजिबल रिक्वेस्ट। क्या आपके प्रोसेस ने एक ऐसी रिक्वेस्ट की है जो हमारे operating system के लिए इनफिजिबल है क्योंकि हमारे पास उतने रिसोर्सेज ही अवेलेबल नहीं हैं। Deadlock बेसिकली क्या होता है यह हम अपने पहले लेक्चर के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो लेक्चर नहीं देखा तो आपको ऊपर आई बटन के अंदर वो लेक्चर का लिंक नज़र आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके वो लेक्चर देख सकते हैं। सो, आज हमने डिस्कस किया deadlock avoidance के बारे में और देखा कि किस तरह से हम रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ एल्गोरिथम की मदद से deadlock को अवॉइड कर सकते हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। आज के इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much.